नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, नया साल 2021 नई उम्मीदों के साथ दस्तक देने वाला है। नव वर्ष में मेष राशि के जीवन में कई महत्वपूर्ण बदलाव होने वाले हैं। आपके अंदर नए साल में अपनी लव लाइफ, बिजनेस, करियर, शिक्षा और सेहत को लेकर कई सवाल होंगे। आइए ज्योतिषाचार्य से जानते हैं कि मेष राशि के जातकों के लिए नया साल कैसा रहेगा, उनके जीवन में 10 महत्वपूर्ण बदलाव कौन से होने वाले हैं। पहला, नए साल में मेष राशि वालों पर शनि देव मेहरबान रहेंगे, इसीलिए यह साल आपके करियर के लिए अच्छा रहेगा, आर्थिक जीवन खुशहाल रहेगा। दूसरा, नववर्ष में आपकी सारी इच्छाएं पूरी हो सकती हैं, जिससे आप प्रसन्नचित्त रहेंगे। बहुत समय से अटकी हुई कोई योजना पूर्ण हो जाएगी, जिससे आपको अच्छा धन लाभ होगा। तीसरा, इस वर्ष गुरु आपकी राशि के एकादश भाव में होंगे, इससे आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा, आमदनी को फायदा पहुंचेगा, कई मानसिक परेशानियां भी दूर रहेंगी। चौथा, नौकरी पेशा लोगों को मनचाही नौकरी प्राप्त हो सकती है, अच्छे धन लाभ के स्रोत जुड़ेंगे। साल के अंतिम महीनों में अत्यधिक खर्च होने से आर्थिक संकट पर असर पड़ेगा, बाद में ठीक हो जाएगा। पांचवा, इस वर्ष वैवाहिक जीवन में धैर्य बनाए रखें, संतान को उपलब्धि हासिल होगी, जिससे दाम्पत्य जीवन में सकारात्मक बदलाव होगा, संतान का योग भी बन रहा है। छठा, यदि आप वाहन चलाते हैं तो सचेत रहें, दुर्घटना की आशंका है। सातवां, 2021 में अप्रैल से सितंबर का समय लव लाइफ के लिए अच्छा होगा, लव मैरिज का फैसला कर सकते हैं। यदि आप अभी तक सिंगल हैं तो आपके जीवन में किसी का आगमन हो सकता है। आठवां, नए साल में आप विदेश में शिक्षा प्राप्त करना चाहते हैं तो यह इच्छा पूरी हो सकती है। आपकी पंचम राशि में बृहस्पति की शुभ दृष्टि आपको मनपसंद स्कूल और कॉलेजों में दाखिला दिला सकता है। फरवरी से मार्च और सितंबर में प्रतियोगी परीक्षा में सफलता मिल सकती है। नवा, इस साल 2021 में आपको किसी पुरानी बीमारी से छुटकारा मिल सकता है। जुलाई के बाद आपको अपने भोजन पर ध्यान देना होगा। साथ साल के मध्य में अपने पिता के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। दसवां, 2021 में आपको हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए। हनुमान चालीसा या सुंदरकांड का पाठ करना उत्तम रहेगा। प्रत्येक मंगलवार व शनिवार को सुंदरकांड का पाठ करें। हनुमान जी आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे। आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो कृपया वीडियो को लाइक करें, साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।